अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फर्स्ट अप्रैल से लेकर सेवेंथ अप्रैल तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarot प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aries आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the empress. Empress का कार्ड फर्टिलिटी को रिप्रेजेंट करता है, मीनिंग जो भी इस वीक आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चाह रहे हैं, कर रहे हैं, उसका पॉजिटिव आउटकम, उसका पॉजिटिव रिजल्ट आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। या फिर आपको ऐसे लग सकता है लक आपको फेवर कर रहा है, सभी चीज़ काफ़ी कंड्यूसिव है आपके गोल से रिलेटेड, आपके मकसद से रिलेटेड। फर्टिलिटी का मतलब ही क्या होता है, देखिए फर्टाइल सॉइल में अगर आपने बीज बोया तो आपको बहुत जल्दी या फिर बिना एफर्ट के फ्रूट मिल जाता है। तो उसी तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। अगर पीछे आप किसी भी चीज़ को लेकर एफर्ट कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, तो उसका एक पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिलता हुआ दिख रहा है। या फिर से मैं कहूँगी कि बहुत एक फर्टाइल सिचुएशन या फिर फर्टाइल एनवायरनमेंट रहता हुआ दिख रहा है आपके गोल, आपके मकसद को लेकर। और साथ ही साथ एक कंफर्ट लग्जरी भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। आप बहुत फन, मज़ा, मस्ती या फिर कंफर्टेबल होके काम अपना कर रहे हैं। क्योंकि एम्प्रेस फीमेल को रिप्रेजेंट करती हैं तो कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में या फिर पर्सनल फ्रंट में जो कि बहुत लविंग है, केयरिंग है, उनकी तरफ से काफ़ी एक सपोर्टिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। All in all professional front से रिलेटेड ये भी काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है। थ्री ऑफ कप्स के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो तीन लोग फन, मज़ा, मस्ती कर रहे हैं और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है, जहां पे किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की सेलिब्रेशन या तो हो रही है या फिर आप कर रहे हैं या you know आप प्लान कर रहे हैं कहीं रीयूनियन, गेट टुगेदर, या फिर आपके लव्ड वंस हैं उनके साथ आप ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा आप क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे हैं, इन द प्रोसेस फन, मज़ा, मस्ती भी रहता हुआ दिख रहा है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट से भी रिलेटेड काफ़ी ब्यूटीफुल एनर्जीज इस वीक आप लोगों के लिए रहती हुई दिख रही हैं। फिर से कहूँगी ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग रह सकती है और कहीं आप ज़्यादा लोगों से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, कोई भी सेलिब्रेशन, कोई भी गेट टुगेदर, कोई भी रियूनियन या तो प्लान कर रहे हैं या फिर हो रहा है और आप बहुत खुल के पार्टिसिपेट करते हुए दिख रहे हैं, आप बहुत अच्छे से चीज़ों में इन्वॉल्व होते हुए दिख रहे हैं, सोशल सर्कल बढ़ा रहे हैं या फिर ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए वॉन्डरिंग पाथ का कार्ड है और ये कार्ड कहता है एंजॉय द जर्नी. तो कितनी बारी होता है ना, हम अपने गोल, अपने मकसद पे इतने फिक्सेटेड हो जाते हैं कि जो जर्नी होती है ना उसको एंजॉय करना भूल जाते हैं और जब वो आउटकम, जब वो एक रिज़ल्ट हमें मिलता है, हम इतने एग्जॉस्ट हो चुके होते हैं या फिर हम उसको भी अच्छे से नहीं एंजॉय कर पाते हैं। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही क्लियर आपके लिए मैसेज है कि जो भी चीज़ आप अपने पर्सनल या प्रोफेशनल फ्रंट में अचीव करना चाहते हैं उसके लिए आप एफर्ट करें, उस पर आप फोकस ज़रूर करें, लेकिन इन द प्रोसेस जो जर्नी है, जो एक you know उसके तरफ आपका रास्ता है, उसको ज़रूर एंजॉय करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Leo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट करा, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइव ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आपका थोड़ा सा नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड रह सकता है। कुछ के लिए हो सकता है किसी चीज़ को लेकर उदास मायूस हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि एक रिग्रेट वाली एनर्जीज हैं, आपसे कोई मिस्टेक हुई, आपके किसी कुलीग को वर्कर या फिर जो भी लोग आपके साथ आपके लिए काम करते हैं उनसे कोई गलती हुई, उस पर आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है जैसे आपने ये वीक प्लान किया था या फिर अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों को प्लान किया था उस हिसाब से चीज़ें नहीं जा रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का नुकसान हुआ। अब देखिए जो भी रीजंस मेरे माइंड में आए मैंने कहा, इसके अलावा भी कोई रीज़न हो सकता है और कुछ के लिए हो सकता है कि कोई रीज़न ही नहीं है, क्योंकि कितनी बारी बिना रीज़न के हम उदास हो जाते हैं, हम थोड़ा सा डीमोटिवेटेड फील करते हैं। तो देखिए फिर से कहूँगी जो भी रीज़न हो कहीं आप बहुत एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में नहीं रहते हुए दिख रहे हैं और जो चीज़ें ठीक नहीं चल रही हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, आप उस पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और जब भी भी एक कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, अपनी एनर्जीज़ में एक शिफ्ट लाने की ज़रूरत है, अपने फ्रेम ऑफ माइंड को पॉजिटिव करने की ज़रूरत है। जो चीज़ें आपकी लाइफ में अच्छी चल रही हैं, जो चीज़ें आपके प्रोफेशनल फ्रंट में अच्छी चल रही हैं, उस पर फोकस करने की ज़रूरत है। क्योंकि देखिए ऐसा नहीं है कि सब चीज़ ख़राब चल रही है। ये कार्ड सिर्फ जो चीज़ें ठीक नहीं चल रही हैं उन पे फोकस करने की बात करता है, उस पे बहुत ज़्यादा अटेंशन कर देने की बात करता है। और जब भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं हम खुश तो फील करते नहीं हैं और फिर हम उसी एनर्जी में वाइब्रेट करना शुरू कर देते हैं और वैसी ही एनर्जी हम यूनिवर्स से भी अट्रैक्ट करनी शुरू कर देते हैं। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए Taurus कि आप अपने फ्रेम ऑफ माइंड को पॉजिटिव करें। जो चीज़ें आपकी लाइफ में अच्छी हैं, जो चीज़ें आपके प्रोफेशनल फ्रंट में अच्छी हैं, आप उन पे फोकस करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो ये जो फिगर हैं वो घर से बाहर जा रही हैं, इनका सूटकेस भी पैक है। तो देखिए लिटरल मीनिंग को अगर हम देखें तो हो सकता है कि आप ट्रैवल कहीं कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, आपने अपना सूटकेस, बोरिया बिस्तर बांध लिया है। अब देखिए ये ट्रैवल करना भी सबके लिए डिफ़र करेगा, कुछ के लिए बहुत ही छोटा मोटा ट्रैवल रह सकता है, कुछ के लिए लॉन्ग ट्रैवल रह सकता है, कुछ के लिए you know changes भी हो सकते हैं, क्योंकि कहीं ट्रैवल चेंजेस को भी रिप्रेजेंट करती है। ट्रैवल का मतलब यही होता है ना, हम एक जगह को छोड़कर दूसरी जगह पे जाते हैं। तो कहीं देखिए इस हिसाब से देखें तो हो सकता है कि किसी चीज़ को एंड करके छोड़कर आप दूसरी चीज़ के पास जाना चाह रहे हैं, दूसरे किसी काम को करना चाह रहे हैं। तो इस तरीके से एंडिंग बिगनिंग किसी भी लेवल पे आप करना चाह रहे हैं या फिर हो रही है, और कहीं ये एंडिंग बिगनिंग इतनी आसान नहीं हो रही है, आपके लिए थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है। और देखिए बहुत सारे चांसेस हैं Taurus कि इतना डिफ़िकल्ट नहीं है जितना आपने इसको अपने माइंड में बना लिया है, क्योंकि टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं इश्यूज और मसलों को माइंड में बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट भी करने की बात करता है। तो अगर ऐसा आप भी पाएँ कि इश्यूज मसले जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहे हैं वो उतने बड़े नहीं हैं जितना बड़ा इनको आपका माइंड बना रहा है, तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि at the end of the day everything is in the mind. और अगर you know external front में कोई बड़ी चीज़ भी चल रही हो ना, हम अपने माइंड में उसे छोटा बना लेते हैं, तो यकीन मानिए बियॉन्ड द पॉइंट वो हमें परेशान नहीं कर पाती है, वो चीज़ पावरलेस हो जाती है और कहीं हम एट ईज़ रहते हैं। और अगर छोटी मोटी चीज़ों को हम अपने माइंड में बड़ा बना लेते हैं तो फिर चीज़ें चाहे मामूली हों, हम बहुत परेशान होते हैं। तो इस चीज़ की चेकिंग करके करेक्ट इस वीक आप ज़रूर कर लें।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए क्लींजिंग वाटर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है purification activates vibrant life force. तो देखिए, हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर या फिर कुछ चीज़ों को लेकर एक नेगेटिव एनर्जी आप काफ़ी ज़्यादा काफ़ी टाइम से इस वीक महसूस कर रहे हैं, क्योंकि दोनों ही कार्ड्स कहीं you know एक लो एनर्जीज़ की बात करते हैं और कहीं गाइडेंस का कार्ड भी कहता है प्योरिफिकेशन करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा अपनी माइंड की, इमोशंस की क्लींजिंग करने की ज़रूरत है। और जैसे ही आप ये क्लींजिंग करेंगे, एक बहुत ज़बरदस्त लाइफ फोर्स एक्टिवेट करेंगे, जिससे कि आप बेटर फील करेंगे, बेटर एनर्जीज यूनिवर्स से अट्रैक्ट करेंगे। तो इस चीज़ का भी ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए नॉर्थ नोड का कार्ड है और नॉर्थ रोड Astrology में राहु को रिप्रेजेंट करते हैं। इसके हिसाब से डार्क कलर्स इस वीक आप अवॉइड करें एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है knight of swords. Knight of swords का कार्ड Tarot में स्पीड की बात करता है, मूवमेंट की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब ये जनरल रीडिंग है, ये मूवमेंट, ये स्पीड सबके लिए डिफर करेगी, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें, पीछे स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में अगर आप किसी चीज़ में अटका हुआ महसूस कर रहे थे, रुका हुआ महसूस कर रहे थे, कहीं आपको ऐसे लग रहा था कि काम बन ही नहीं रहे हैं, बहुत एक स्टक एनर्जीज थी, तो इस वीक एक मूवमेंट आती हुई दिख रही है। इस वीक कहीं तेज़ी से चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं, क्योंकि ये कार्ड मूवमेंट को रिप्रेजेंट करता है। कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर आप करना चाह रहे हैं और अचानक से कुछ प्लान्स आपके बन सकते हैं, अचानक से कुछ चीज़ें हो सकती हैं जिनको आपने एक्सपेक्ट नहीं किया और कुछ के लिए ये पॉजिटिव रह सकती हैं, कुछ के लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग ये रह सकती हैं। आपका कम्युनिकेशन आपके कोवर्कर्स, कोलीग्स के साथ काफ़ी ब्लंट, स्ट्रेट फॉरवर्ड रह सकता है और सिर्फ और सिर्फ अपने गोल पे, अपने मकसद पे फोकस करके आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं। तो देखिए, बहुत ही न्यूट्रल कार्ड है, ना तो बहुत ग्रेट कुछ होता हुआ दिख रहा है, ना ही कुछ खराब होता हुआ दिख रहा है। ओवरऑल के लिए फिर से मैं कहूँगी एक स्पीड, एक मूवमेंट रहती हुई दिख रही है। बहुत जल्दबाजी किसी चीज़ को लेकर या तो आप कर रहे हैं या फिर एक्सटर्नल फ्रंट में बहुत तेज़ी से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, आप समझ नहीं पा रहे हैं, कहीं उनके साथ अपनी पेस को आप मेंटेन करना चाह रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में एक स्टक वाली एनर्जीज रह सकती हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है ना तो आप आगे जा पा रहे हैं ना ही आप पीछे जा पा रहे हैं, आप अटक गए हैं इस सिचुएशन में। हो सकता है कि इन द प्रोसेस एक इनडिसाइसिवनेस वाली एनर्जीज, एक इन एक्शन वाली एनर्जीज भी रहें, यानी कि एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है, आप नहीं ले पा रहे हैं, डिसीजन चॉइस भी लेने की ज़रूरत है, आप नहीं ले पा रहे हैं। इन द प्रोसेस आप काफ़ी सारी चीज़ों को देख के अनदेखा करते हुए, सुन के अनसुना करते हुए दिख रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ जेमिनीज तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि क्या होता है ना, उस टाइम हमें इस चीज़ का नहीं एहसास होता है, लेकिन जब भी, भी हम एक इन एक्शन वाली एनर्जीज़ में होते हैं, इनडिसाइसिवनेस वाली एनर्जीज़ में होते हैं और चीज़ों को इग्नोर कर रहे होते हैं, तो बैक एंड पे चीज़ें एक्युमुलेट होती रहती हैं और एक टाइम आता है ये इतनी बड़ी हो जाती हैं कि हम चाह कर भी इनको नहीं इग्नोर कर पाते हैं, चाह कर भी नहीं अवॉइड कर पाते हैं और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। और शायद इसीलिए इंग्लिश में एक कहावत भी है, a stitch in time saves nine, यानी कि जैसे ही कुछ उधड़ा उसी टाइम आपने सिल लिया तो ज़्यादा उधड़ने से वो बच जाएगा। इसी तरीके से जो भी इश्यूज, जो भी मसले जब छोटे होते हैं हम उनको डील कर लेते हैं तो उन मसलों को बड़ा होने से हम रोक लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए फिर से कहूँगी, पर्सनल फ्रंट में कहीं आप चीज़ों को अनदेखा ना करें, अनसुना ना करें। जो चीज़ आपको ठीक नहीं लग रही है, बुरी लग रही है, आप तुरंत उसके लिए एक्शन लें, इनिशिएटिव्स लें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए असेंडिंग द माउंटेन का कार्ड है और इस कार्ड में लिखा हुआ है कीप गोइंग फॉरवर्ड। और देखिए ये पर्सनल फ्रंट के लिए मुझे ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट में हमने देखा बहुत स्पीड से, बहुत तेज़ी से आप आगे बढ़ रहे हैं, कहीं पर्सनल फ्रंट में आप अटके हुए हैं, आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। तो प्लीज़ you know challenges हैं, इश्यूज़ हैं, मसले हैं, जब तक हम आगे की तरफ बढ़ते रहेंगे हम अपने मंजिल मकसद को पा ही लेंगे। लेकिन जहाँ पर हम रुक गए या फिर हमने यू टर्न ले लिया तो फिर हम अपनी मंजिल मकसद को नहीं पा पाएंगे। तो देखिए फेलियर इज़ नॉट हम गिर गए, फेलियर इज़ जब हम गिर कर उठे ही नहीं, हमने गिव अप कर दिया। तो नटशेल में मैं आपको यही कहूँगी कि गिव अप आप किसी भी सिचुएशन में किसी भी चीज़ के लिए ना करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मून का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ वॉन्ड्स।
और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी लेवल पे किसी तरीके से एक प्रेशर, एक बर्डन आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए, इस चीज़ को सुन के आप परेशान ना हो, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है एक्सटर्नल फ्रंट में वाकई में चीज़ें होती हैं जो एक टेंशन, स्ट्रेस दे रही होती हैं और कितनी बारी एक्सटर्नल फ्रंट में कोई ख़ास मसला नहीं होता है, लेकिन छोटी-छोटी चीज़ों को हम अपने माइंड में बहुत बड़ा बना लेते हैं और ख़ुद को परेशान करते हैं। कितनी बारी एक्सटर्नल फ्रंट का भी प्रेशर हमारी ही क्रिएशन होती है। जब हम लोगों को ना नहीं कह पाते हैं, हम बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ले लेते हैं, अपना तो काम कर ही रहे होते हैं और लोगों का भी काम कर रहे होते हैं। तो इस सिनेरियो में देखिए जो भी प्रेशर बर्डन होता है वो हमारी ही क्रिएशन होती है। तो जो भी हो, कैसे आप इस प्रेशर को, कैसे आप इस बर्डन को कम कर सकते हैं, इसके ऊपर इस वीक आपने ज़रूर ज़रूर फोकस करना है। अगर आपने अपने ऊपर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ली हुई हैं तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कम करें। जितना काम आप कंफर्टेबली कर सकते हैं आप उतना ही काम करें। अगर एक्सटर्नल फ्रंट में वाकई में कोई ऐसी सिचुएशन है जो आपको परेशान कर रही है तो पॉज करके खुद को पूछें, अब इसके लिए आप कुछ कर सकते हैं, यानी कि आप इसको चेंज कर सकते हैं। अंदर से जवाब आता है यस, अपना बेस्ट एफर्ट लगा दें। लेकिन अगर अंदर से जवाब आता है कि ये सिचुएशन के लिए आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, just surrender to the universe. और मुझे पता है कि प्रेशर होता है, कहना बहुत आसान होता है, करना मुश्किल होता है, लेकिन जब हम कॉन्शियस एफर्ट करते हैं अपने आप पे वो प्रेशर नहीं लेने के लिए, तो कहीं ना कहीं हम अपने आप को लाइट एंड ईजी करते हैं। तो ब्रॉडर लेवल के लिए इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आपका फोकस होना चाहिए कैसे आप अपने आप को लाइट एंड ईजी रखें। अब आपकी सिचुएशन है, आपको बेहतर पता है, लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि आपने बिना बात की किसी भी चीज़ का प्रेशर नहीं लेना है और कहीं अपने आप को लाइट एंड ईजी रखना है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। ये कार्ड चैलेंजेस की बात करता है, इश्यूज, मसलों की बात करता है, लेकिन साथ ही साथ ये कार्ड ये भी कहता है कि जो भी इश्यूज हैं, जो भी चैलेंजेस हैं, जो भी छोटे-मोटे अड़चने आ रही हैं, ब्लॉकेजेस आ रहे हैं, अगर आप उनसे डरेंगे नहीं, अगर आप घबराएंगे नहीं, अपफ्रंट होके सामने से चीज़ों को डील करेंगे तो डेफिनेटली आपको सक्सेस भी ज़रूर मिलेगी। तो इन अ वे ये कार्ड कहता है success with extra effort, success with extra initiative, success with extra action. यानी कि जो भी इशू मसला हुआ, अगर आपने उसके लिए गिव अप कर दिया, आपने रिक्वायर्ड एफर्ट नहीं लिया उसमें से अपने आप को ओवरकम करने के लिए, तो आप बहुत परेशान होंगे। लेकिन अगर आपने विल पावर दिखाई, डिटर्मिनेशन के साथ चीज़ों को डील किया, करेजियसली और बहुत बोल्डली, फिर से मैं कहूँगी चीज़ों को डील किया, तो इस वीक आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगा और at the end of the day आप बहुत बेटर, बहुत अच्छा फील करेंगे।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ग्रेट ग्रेट एडवेंचर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है take a risk, move forward. तो देखिए कभी-कभी क्या होता है ना कि हम बहुत सेफ होके चलना चाहते हैं, हम किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाहते हैं और जब तक हम एक कैलकुलेटेड रिस्क अपनी लाइफ में नहीं लेते हैं तब तक एक ग्रोथ प्रोग्रेस भी हम नहीं ला पाते हैं। तो यहाँ पे गाइडेंस का कार्ड आपको यही कह रहा है कि life is a great adventure और कैलकुलेटेड रिस्क आप ज़रूर लें, आप बहुत सेफ सिक्योर होकर चीज़ों को ना डील करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये आपके साथ कितना रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द ड्रीमर और ये कार्ड कहता है कि इस वीक या तो आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आपकी बहुत ही केयर फ्री एनर्जीज हैं या फिर सर्कमस्टांसेस सिचुएशन ऐसे हैं, एक केयर फ्रीनेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आ रही है। तो देखिए दोनों ही सिनेरियो में ये एक आइडियल सिचुएशन होती है जब हम अपना काम कर रहे हैं लेकिन टेंशन नहीं है, स्ट्रेस नहीं है। और मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर स्ट्रेस और टेंशन था तो इस वीक आप काफ़ी रिलैक्स होते हुए दिख रहे हैं। लेकिन जब भी ये कार्ड आता है मैं ज़रूर कहती हूँ कि केयर फ्री हो रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। इन द प्रोसेस आप बिल्कुल भी केयरलेस ना हो, इस चीज़ का ज़रूर आप ख्याल रखें। एंड ओवरऑल के लिए देखिए पॉजिटिव एनर्जीज की ये कार्ड बात करता है। ये कार्ड कहता है कि इस वीक आप बहुत ज़्यादा फ्यूचर की प्लानिंग नहीं करते हुए दिख रहे हैं। पास्ट में अगर कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही थी आप उसको भी let go कर रहे हैं। आप प्रेजेंट मोमेंट में रहना चाह रहे हैं और कहीं ये गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में भी आप रहना चाह रहे हैं, यानी कि जैसे चीज़ें आ रही हैं वैसे ही उनको लेते जाना चाह रहे हैं। और ये एक आइडियल सिचुएशन होती है। अगर हम इस चीज़ को सीख लें, समझ लें तो बियॉन्ड द पॉइंट हमारी लाइफ में इश्यूज और प्रॉब्लम्स नहीं होंगे। लेकिन क्या होता है ना, हर चीज़ बैलेंस तरीके से ही ठीक होती है। जब टू मच हम इस एनर्जी में चले जाते हैं तब भी हम परेशान होते हैं, क्योंकि तब हम बिना सोचे समझे चीज़ों को करना शुरू कर देते हैं। तो देखिए हमें टेंशन नहीं लेना, स्ट्रेस नहीं लेना, केयर फ्री रहना है, गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में भी रहना है, लेकिन साथ ही साथ हमें एक प्लानिंग भी करनी है, हमें you know थोड़ा सा सोच समझ के रिस्क लेने हैं, यानी कि कैलकुलेटेड रिस्क लाइफ में लेने हैं। तो इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे, ये वीक काफ़ी अच्छा आपका रहेगा।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक आप थोड़े से क्रिटिकल, थोड़े से जजमेंटल अपने पर्सनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर हो रहे हैं। आप माइंड से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, आप बिल्कुल भी इमोशनल सेंटिमेंटल होके कोई भी डिसीजन, कोई भी चॉइस नहीं लेना चाह रहे हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि भाई बहुत क्लियर कट कम्युनिकेशन रखो, बहुत ही क्लैरिटी के साथ हर चीज़ को डील करो। और यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कोई फीमेल ऐसी एनर्जीज वाली हैं जिनका इन्फ्लुएंस आपके ऊपर इस वीक है, या फिर उनसे आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस, उनसे ज़्यादा आपकी बातचीत रहते हुए दिख रही है। ऑल इन ऑल देखिए पर्सनल फ्रंट भी ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है, लेकिन कहीं इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं और कभी-कभी ये रिक्वायर्ड भी होता है। लेकिन फिर भी मैं आपको कहूँगी कि हार्ट और माइंड का बैलेंस ज़रूर रखें, क्योंकि जब हम ओवर लॉजिकल हो जाते हैं तब भी हम खुद को परेशान करते हैं, जब हम ओवर इमोशनल हो जाते हैं चीज़ों को लेकर तब भी हम खुद को परेशान करते हैं। आइडियल सिचुएशन हरदम हार्ट और माइंड का बैलेंस होता है, इस चीज़ का आप ज़रूर ख्याल रखें। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी फीमेल या फिर कोई इंसान जिनकी फेमिनिन एनर्जीज हैं उनकी तरफ से काफ़ी आपको सपोर्ट मिल रहा है, किसी चीज़ को लेकर काफ़ी उनकी तरफ से एक कोऑपरेटिव वाली, कोऑपरेशन वाली एनर्जीज हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए एम्पास का कार्ड है और ये कार्ड कहता है reflect and redirect your energies. तो जो भी आप कर रहे हैं थोड़ा सा पॉज लेके चीज़ों को अच्छे से समझें, उसके बाद ही उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स लें। और देखिए ये दोनों में से किसी भी फ्रंट के लिए हो सकता है, लेकिन प्रोफेशनल के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट में जैसे कि मैंने अभी आपको बताया बहुत बिंदास, बेफिक्र और बेखौफ वाली एनर्जीज हैं, which is again a very good thing. But over you know अगर आप बिंदास हो जाएंगे तो फिर हो सकता है बिना सोचे समझे कुछ एक्शन इनिशिएटिव्स लें जिनको लेकर आप बाद में परेशान हो। तो जो भी काम करें पॉज लें, अच्छे से उस चीज़ को समझें, उसके बाद ही उस डायरेक्शन में आप एक्शन इनिशिएटिव्स लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइन ऑफ कप्स और ये कार्ड Tarot में कहीं विश कम ट्रू होने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। मैं ये तो नहीं कहूँगी कि सभी वर्गोज की इस वीक प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड विश पूरी हो रही है, लेकिन कुछ वर्गोज की डेफिनेटली हो सकती है और कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी आपकी विश है, जो भी आपकी डिज़ायर है आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड, आप उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं, आप उस पर अटेंशन दे रहे हैं, उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। और कुछ वर्गोस के लिए हो सकता है कि इस वीक आपको ऐसा लग रहा है कि जो भी आप बहुत टाइम से चाहते थे वो ज़रूर आपको नियर फ्यूचर में मिल जाएगा। तो देखिए जो भी सिनेरियो हो, कहीं हैप्पी हैप्पी आप रहते हुए दिख रहे हैं, एक जॉय भी रहती हुई दिख रही है, सेटिस्फेक्शन भी रहती हुई दिख रही है, क्योंकि कप्स का card eating drinking merry making की भी बात करते हैं। तो हो सकता है कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कोई इवेंट हो रहा है, कोई गेट टुगेदर हो रहा है, या फिर कोई भी ऐसी एक्टिविटी हो रही है जिसमें ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग भी रह रही है, और जो भी आपके कोवर्कर्स हैं, कोलीग्स हैं, उनके साथ आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, उनसे ज़्यादा आपकी बातचीत हो रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और देखिए ये भी बहुत ही एक पॉजिटिव कार्ड है। ये कहीं बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस की बात करता है, बहुत ज़बरदस्त अपने गोल, अपने मकसद को लेकर एक एश्योरेंस फील करने की बात करता है और कुछ ऐसा ही आप अपने पर्सनल फ्रंट में महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और कहीं जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है उससे रिलेटेड आप नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करना चाह रहे हैं, आगे बढ़ना चाह रहे हैं और इन द प्रोसेस हो सकता है कि किसी लव्ड वन, किसी क्लोज वन का काफ़ी सपोर्ट आपके लिए रह रहा है, काफ़ी ज़्यादा उनकी तरफ से कोऑपरेटिव एनर्जीज हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि कोई न्यूज़, ईमेल, मैसेज आपको मिल रहा है, अगेन पॉजिटिव ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी आप कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कोई भी आपका loved one, close one out of country रह रहा है, आप उससे ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं। या फिर से मैं कहूँगी कोई भी आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड भी एक्टिविटी इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रह रही है। ऑल इन ऑल दोनों ही फ्रंट्स के लिए काफ़ी ब्यूटीफुल, काफ़ी पॉजिटिव एनर्जीज हैं और ये वीक आप लोगों के लिए इन कार्ड्स के हिसाब से अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ओवरकमिंग ऑब्स्टिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड में लिखा हुआ है यू कैन ओवरकम एनीथिंग। तो कुछ भी छोटे-मोटे इश्यूज, मसले अगर आप पाएँ तो यहाँ पर कार्ड आपको एश्योरेंस दिलवा रहा है कि आपके अंदर कैपेबिलिटी है, एबिलिटी है, स्ट्रेंथ है उनको ओवरकम करने की। तो अपनी स्ट्रेंथ, अपनी पावर को ज़रूर रियलाइज़ करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे चैलेंजेस, छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं। और कहीं देखिए सोर्ड का कार्ड फाइटिंग स्पिरिट रखने की बात करता है और कहीं ना कहीं ये कार्ड आपको गाइडेंस दे रहा है, मैसेज दे रहा है कि अगर आपने फाइटिंग स्पिरिट नहीं रखी फिर आप परेशान हो सकते हैं, फिर यही इश्यूज, यही मसले आपके ऊपर हावी हो सकते हैं। अब देखिए फाइटिंग स्पिरिट रखने का मतलब ये नहीं है कि हर दूसरे इंसान से हम लड़ना शुरू कर दें। कितनी बारी सिचुएशंस ऐसी होती हैं कि हमें उनसे लड़ना पड़ता है और कभी-कभी देखिए लोगों के लिए या फिर अदरवाइज़ अपने प्रोफेशनल फ्रंट में भी हमें स्टैंड लेना चाहिए या फिर लेने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। और कहीं इसी तरीके की फाइटिंग स्पिरिट की एनर्जीज ये कार्ड रखने की बात करता है। अनदर वे में मैं ये भी कह सकती हूँ कि ये कार्ड कहता है अगर आपने गिव अप कर दिया, आप you know confuse हो गए चीज़ों को लेकर, आपने क्लैरिटी नहीं रखी, आप इमोशनल हो गए या फिर आपने लॉजिकली अगर चीज़ों को नहीं डील किया तो फिर आप काफ़ी परेशान होंगे। लेकिन ऑन द कॉन्ट्ररी आपने लॉजिकली चीज़ों को डील किया, क्लैरिटी रखी, बहुत ही क्लियर कम्युनिकेशन रखा, फाइटिंग स्पिरिट रखी, तो by the end of the week आपको सक्सेस मिलेगी, आपको अचीवमेंट मिलेगी और आप काफ़ी बेटर भी फील करेंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। ये कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं गेट टुगेदर, सेलिब्रेशन, फन, मज़ा, मस्ती की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए लिटरली फिर से मैं कहूँगी किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन रह रहा है और आप बहुत ज़्यादा उसमें खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं। एंड कुछ के लिए हो सकता है change of place, change of residence या फिर किसी भी तरीके के चेंजेस हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं, जा रहे हैं। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप अपने लव्ड वंस, अपने क्लोज वंस के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे हैं, बहुत आपकी ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग हो रही है, या फिर किसी भी तरीके का फन, मज़ा, मस्ती या तो आप कर रहे हैं या फिर आप प्लान कर रहे हैं। All in all personal front से रिलेटेड ये वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिखता है, दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए प्रोटेक्टेड बाय एंजल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है you are cherished by the angels. तो किसी भी लाइफ को, एरिया को लेकर अगर आप इनसिक्योर महसूस कर रहे हैं या फिर आप सेफ नहीं महसूस कर रहे हैं तो यहाँ पर बहुत ही क्लियरली प्रोटेक्टेड बाय एंजल्स का कार्ड आपको मैसेज दे रहा है कि एंजल्स आपके इर्द गिर्द हैं, आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, आप सेफ हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue, indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लिब्रास आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है थ्री ऑफ पेंटिकल्स। सबसे पहली चीज़ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। तो इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में इन्हीं चीज़ों के ऊपर फोकस रह रहा है या फिर इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके से आपको गेन फ़ायदा हो रहा है या फिर जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है, आपको इस वीक ऐसी फीलिंग हो सकती है कि वो जो एक मनी से रिलेटेड फ़ायदा आप चाह रहे थे या फिर किसी मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड आप फ़ायदा चाह रहे थे, बहुत जल्दी आपको मिल जाएगा। एंड ओवरऑल के लिए देखिए, बहुत डिवोशन, बहुत डेडिकेशन के साथ, बहुत ही फोकस कंसंट्रेशन के साथ आप अपना काम करते हुए दिख रहे हैं। किसी भी तरीके की डिस्ट्रैक्शंस आप अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं। ऑल इन ऑल ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। किसी भी कोवर्कर, कुलीग की अगर सपोर्ट या फिर हेल्प की ज़रूरत है आपको मिलती हुई दिख रही है। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि टीम वर्क में काफ़ी सारे स्कॉर्पियोज इस वीक काम करते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए ईगो का कार्ड है। ईगो के लिटरल मीनिंग को देखें तो देखिए ईगो की वजह से पर्सनल फ्रंट में इस वीक इश्यूज मसले रह सकते हैं और अगर आपकी तरफ से है तो ज़रूर चेक करके करेक्ट कर लें, क्योंकि देखिए ईगो बहुत ही एक सुपरफिशियल इश्यूज और प्रॉब्लम्स क्रिएट करती है और रिलेशनशिप्स में ज़्यादा क्रिएट करती है, तो इसको अपने रिलेशनशिप के बीच में ना आने दें। एंड ओवरऑल के लिए देखें ये कार्ड कहता है कि कहीं किसी चीज़ को लेकर ओवर अटैचमेंट आप महसूस कर रहे हैं, ऑब्सेसिव पॉजिटिव से एनर्जीज हैं और इसी वजह से एक स्ट्रेस टेंशन आप महसूस कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए अगर आप चाहते हैं कि ये वीक आपका अच्छा जाए, स्ट्रेस और टेंशन ना हो, तो आप सरेंडर मोड में रहें। जिस भी गॉड को मानते हैं आप उन पे फेथ करके अपना कर्म करें, लेकिन आउटकम रिजल्ट के साथ अटैच ना हो, या फिर और भी जो आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, किसी के साथ भी ओवर अटैचमेंट ना रखें। एक डिटैच्ड अटैचमेंट अगर आप इस वीक रखेंगे तो ये वीक आपका बेहतर जाएगा। अगर यूनिवर्स पे सरेंडर करते हुए, फेथ करते हुए हर चीज़ को डील करेंगे, ये वीक आपका बहुत बेहतर जाएगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं किया तो काफ़ी परेशान आप हो सकते हैं, तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि change is the only thing that is constant. और जब जो भी चेंजेस हमारे लाइफ में किसी भी एरिया में आ रहे होते हैं, हम उनको रेजिस्ट करते हैं, ब्लॉक करते हैं, तब कहीं हम खुद को परेशान करते हैं। तो जो भी पुरानी चीज़ आपको सर्व नहीं कर रही है, परेशान कर रही है, जितनी जल्दी आप उसको लेट गो करेंगे और जो भी नई चीज़ें आपकी लाइफ में आने के लिए विलिंग हैं उनको आप वेलकम करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, उतनी ही जल्दी आप अपनी लाइफ में चीज़ों को आसान करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकुरी ग्रह, ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे।
तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सेजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द हर्मिट। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत एक्टिवली या तो आप चीज़ों में नहीं इन्वॉल्व हो रहे हैं, नहीं पार्टिसिपेट कर रहे हैं, या फिर बहुत कुछ आपके प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं हो रहा है। एक अकेलापन या तो आप चाह रहे हैं या फिर महसूस कर रहे हैं, या फिर कुछ खास नहीं हो रहा है इसलिए आप थोड़े से अकेले हो रहे हैं। और हर सिनेरियो में कहीं एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में आप रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि किसी चीज़ को लेकर एक सोच, एक प्लानिंग रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ को आप ढूंढ रहे हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि लिटरली कोई चीज़ आपकी खो गई है, आप उसको ढूंढ रहे हैं, या फिर वो एक आइडिया की तलाश है आपको, वो एक चीज़ की तलाश है जिससे कि आप अपने गोल, अपने मकसद को अचीव कर पाएँ। तो देखिए एक मिसिंग सी फीलिंग रह सकती है और किसी चीज़ को ढूंढने वाली भी एनर्जीज इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती हैं। अब ढूंढने का मतलब देखिए, फिर से मैं कहूँगी लिटरली ये हो सकता है कि आपकी कोई चीज़ खो गई, आप उसको ढूंढ रहे हैं, या फिर कभी-कभी फिर से देखिए उस आइडिया की तलाश होती है, उस एक चीज़ की तलाश होती है जिससे कि हम अपने गोल मकसद को अचीव कर लें, उस इंसान की तलाश होती है जो हमारे प्रोफेशनल फ्रंट में you know जो भी काम के लिए हमें चाहिए मिल जाए। तो देखिए इस तरीके से किसी चीज़ को ढूंढते हुए भी आप दिख रहे हैं। ऑल इन ऑल नेगेटिव नहीं ये वीक जाता हुआ दिख रहा है, लेकिन बहुत ग्रेट भी नहीं रहता हुआ दिख रहा है। कहीं बहुत एक एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म मिसिंग इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो देखिए एकदम से कॉन्ट्ररी आपकी पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज हैं। कहीं पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बहुत ज़बरदस्त एंथुजियाज्म की बात करता है, एक्साइटमेंट की बात करता है, हाई एनर्जी लेवल्स की बात करता है और बहुत you know impulsive भी चीज़ों को लेकर होने की बात करता है, जल्दबाजी भी करने की बात करता है। और अगर ऐसा आप भी पाएँ सेजिटेरियस तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप एक्शन इनिशिएटिव्स ना लें, आप लें, लेकिन इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी ना करें। इस वीक हो सकता है कि आप बहुत सारी चीज़ों को लेकर एक एक्साइटमेंट महसूस कर रहे हैं और इसी एक्साइटमेंट के की वजह से आप कुछ चीज़ों को शुरू कर रहे हैं और लेटर आप you know इन्हीं चीज़ों से बोर हो सकते हैं, आपकी एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म इनके लिए ख़त्म हो सकती है। तो नटशल में देखिए जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, जोश में होश ना खोएं, इम्पल्सिव होके या जल्दबाजी में कोई भी काम ना करें, इमीडिएट एक्शन लें लेकिन उसको समझ लें, सोच लें। अगर आप किसी न्यूज़ मैसेज ईमेल का वेट कर रहे हैं, इस वीक आपको मिल सकता है। ये न्यूज़ मैसेज ईमेल भी एक एक्साइटमेंट आपके लिए लाता हुआ दिख रहा है। और दूसरी बात देखिए, पेजेस कहीं बच्चों को रिप्रेजेंट करते हैं, इमेच्योर एनर्जीज़ की भी बात करते हैं, तो हो सकता है कि थोड़ी सी इमेच्योरिटी भी चीज़ों को लेकर या तो आपकी रह रही है या आपके पर्सनल फ्रेंड में कोई है उनकी रह रही है। दोनों ही सिनेरियो में इस चीज़ का ख्याल रखने की ज़रूरत है। All in all personal front से रिलेटेड ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए मिराकल्स का कार्ड है। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ मिराकल्स का कार्ड आपको यही मैसेज देता है कि उसी इंसान के साथ मैजिक और मिराकल होते हैं जो मिराकल में मानते हैं, उसमें विश्वास रखते हैं। अगर आप मिराकल्स को मानते नहीं हैं, विश्वास नहीं रखते हैं, तो फिर कभी भी आपकी लाइफ में नहीं होंगे। और देखिए, इस कार्ड में लिखा हुआ है expect the wondrous to emerge. तो जिन चीज़ों को लेकर आपने पीछे उम्मीद खोई या फिर आप उम्मीद ही नहीं कर रहे हैं, उससे रिलेटेड भी कुछ चीज़ें हो सकती हैं। बट शर्त यही है कि आपने मिराकल्स या मैजिक में विश्वास रखना है कि ऐसा हो सकता है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Scorpio साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ कप्स। कप्स के कार्ड कहीं हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं और टेन ऑफ कप्स का कार्ड किसी चीज़ के कंप्लीट होने की बात करता है। तो ओवरऑल के लिए देखें ये वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन के साथ साथ हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, उनके साथ आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, उनके साथ आपका रिलेशनशिप बॉन्डिंग ज़्यादा बेहतर हो रही है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी चीज़ पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे, वो इस वीक कंप्लीट हो रहा है और आपको काफ़ी अप्रिसिएशन, रिकग्निशन मिलता हुआ दिख रहा है अपने प्रोफेशनल फैमिली मेम्बर्स से, क्योंकि जो लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, वो एक फैमिली की तरह हो जाते हैं, वो हमारी प्रोफेशनल फैमिली होती है। और कुछ के लिए हो सकता है पर्सनल फैमिली की तरफ से। और कहीं देखिए अगेन प्रोफेशनल पर्सनल फैमिली की तरफ से एक काफ़ी सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज भी रहती हुई दिख रही हैं। ऑल इन ऑल ये भी काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए कई बार ये होता है ना, प्रोफेशनल फ्रंट में मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड हमें खुशी मिलती है। कई बारी जब हम अपने गोल को अचीव कर लेते हैं उससे हमें खुशी मिलती है। कई बारी जो भी काम हम कर रहे होते हैं उसमें बड़ी हमें सेटिस्फेक्शन मिल रही होती है, हम उस काम को एंजॉय कर रहे होते हैं, इसलिए एक हैप्पीनेस होती है। और इस वीक कहीं you know काम को एंजॉय करने से रिलेटेड जो एक सेटिस्फेक्शन मिलती है, जिसकी वजह से एक हैप्पीनेस मिलती है, कहीं रिलेशनशिप्स में जब चीज़ें बेहतर होती हैं, अगेन देखिए हमारे प्रोफेशनल फैमिली मेम्बर्स के साथ अच्छी कनेक्टिविटी होती है, रिलेशनशिप्स बेटर होते हैं, तो वो एक हैप्पीनेस इस वीक ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। एसेस Tarot में न्यू बिगनिंग की बात करते हैं तो पर्सनल फ्रंट में या तो कोई नई चीज़ शुरू हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं और काफ़ी प्रैक्टिकल रियलिस्टिक लेवल पे ये नई चीज़ शुरू होती हुई दिख रही है, यानी कि सिर्फ बातें नहीं हो रही हैं या फिर बातों के लेवल पे, कॉन्वर्सेशंस के लेवल पर कोई चीज़ नहीं शुरू हो रही है, आप प्रैक्टिकल रियलिस्टिक लेवल पे उस चीज़ को शुरू करते हुए दिख रहे हैं। अब ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। रिलेशनशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, स्पेशली लव रिलेशनशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो कमिटमेंट या तो आप देना चाह रहे हैं अपने पार्टनर को या दे रहे हैं, या ऑलरेडी अगर कमिटेड रिलेशनशिप में हैं, पीछे सिर्फ बातें हो रही थी या फिर अदरवाइज भी कुछ कॉन्क्रीट लेवल पे आप लोग चीज़ें शुरू करते हुए दिख रहे हैं। और फिर से कहूँगी लव रिलेशनशिप से रिलेटेड देख रहे हैं तो हो सकता है कि आप लोग एक साथ अपनी ज़िंदगी शुरू करना चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड कॉन्क्रीट लेवल पे बातचीत हो रही है। और अगर हम अदरवाइज़ देखें तो कुछ के लिए हो सकता है नया घर ले रहे हैं या फिर घर के लिए कोई एक्सपेंसिव आइटम आप खरीद रहे हैं या कोई भी नई चीज़ हो सकता है इस वीक आप खरीद रहे हैं, घड़ी हो सकती है, ज्वेलरी आइटम हो सकता है, कोई भी चीज़ हो सकती है। तो ओवरऑल के लिए देखिए पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड भी ये वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड या तो गेन हो रहा है या फिर जो भी हो रहा है आपको ऐसा लग सकता है कि आगे चलकर आपको इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड एक गेन रहेगा। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए इन द फ्लो का कार्ड है और इस कार्ड का मैसेज आपके लिए यही है कि जैसे चीज़ें हो रही हैं वैसे ही उनको होने दें, आप बिल्कुल भी इस फ्लो को ना रोकें, आउट ऑफ द वे जाके कुछ ना करें, जो चीज़ आपके रास्ते में आ रही है उसको आप करते जाएं। फिर से कहूँगी जैसे you know चीज़ें हो रही हैं, जिस बहाव में चीज़ें आगे बढ़ रही हैं उसी बहाव में आप आगे बढ़ते रहें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वीनस ग्रह का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ कप्स।
देखिए, कप्स का कार्ड कहीं इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स की बात करता है और टू ऑफ कप्स का कार्ड कहीं रिलेशनशिप्स पे ज़्यादा फोकस करने की बात करता है या फिर रिलेशनशिप्स को रिप्रेजेंट करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई खास इंसान है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में जिनसे आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, आप उनको बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं किसी चीज़ के लिए, या फिर उनकी तरफ से एक सपोर्टिव, एक हेल्पिंग एनर्जीज आपके लिए हैं। और ओवरऑल के लिए देखें तो हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ कैसे आपका रिलेशनशिप बेहतर करे, आप उस पर फोकस कर रहे हैं, या फिर उनके साथ ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग हो रही है। कभी-कभी होता है ना कि रेस्टोरेंट्स में मीटिंग्स होती हैं, या फिर ऑफिस की तरफ से या वर्क की तरफ से भी अपने प्रोफेशनल जो भी फैमिली मेम्बर्स होते हैं, अगेन जो लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, हम कहीं वेकेशन पे जाते हैं या फिर एक साथ कहीं आउट ऑफ द सिटी या फिर विद इन द सिटी फिर से कहूँगी मीटिंग्स अटेंड करते हैं जिसमें खाना पीना भी होता है, तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपके वर्क फ्रंट में कोई इंसान है जो आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, आप उनकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। यहाँ पे लव रिलेशनशिप भी हो सकता है या फिर फ्रेंडशिप वाला भी रिलेशनशिप हो सकता है। तो कहीं ब्रॉडर लेवल के लिए रिलेशनशिप ज़्यादा अहम रहते हुए दिख रहे हैं और जो भी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कर रहे हैं काफ़ी इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। या फिर मैं कहूँगी हैप्पीनेस कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड नहीं इस वीक मिलती हुई दिख रही है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि इनसे रिलेटेड you know आपको फ़ायदा गेन नहीं होगा, हो सकता है हो रहा हो, लेकिन हैप्पीनेस का सोर्स कहीं मटेरियलिस्टिक चीज़ें नहीं रहती हुई दिख रही हैं, कहीं सक्सेस अचीवमेंट नहीं रहती हुई दिख रही है, रिलेशनशिप्स रहते हुए दिख रहे हैं, जो भी काम आप कर रहे हैं उसको एंजॉय कर रहे हैं, वो एक सोर्स ऑफ हैप्पीनेस आपका रहता हुआ दिख रहा है। तो नटशेल में आप हैप्पी दिख रहे हैं और सोर्सेज मैंने आपको बता दिए हैप्पीनेस के। तो ब्रॉडर लेवल के लिए ये भी काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए लवर्स का कार्ड है। क्या बात है एक्वेरियस, दोनों ही फ्रंट्स में कहीं रिलेशनशिप्स आपके लिए काफ़ी अहम रहते हुए दिख रहे हैं। जो मैंने आपको प्रोफेशनल फ्रंट के लिए बताया वही कहीं आपके पर्सनल फ्रंट में भी रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि लवर्स मेजर आर्काना कार्ड है टू ऑफ कप्स का, मतलब सिमिलर सी एनर्जीज हैं। तो कहीं फिर से कहूँगी रिलेशनशिप्स पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और कुछ के लिए कोई खास रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए ओवरऑल रिलेशनशिप्स हो सकते हैं। बहुत एक पैशनेट एनर्जीज हैं। अगर लव रिलेशनशिप है तो कहीं फिजिकल इंटीमेसी हो सकती है, या फिर अगर पीछे कुछ भी इश्यूज, कुछ भी मसले आपके किसी भी लव्ड वन के साथ रह रहे थे, इस वीक रिजॉल्व होते हुए दिख रहे हैं, रिकन्सिलिएशन होता हुआ दिख रहा है। तो फिर से मैं कहूँगी दोनों ही फ्रंट्स में रिलेशनशिप से रिलेटेड हैप्पीनेस, जॉय रह रही है, या फिर रिलेशनशिप्स पे आप बहुत ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए चूजिंग योर पाथ का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी आप अपनी लाइफ के लिए चाह रहे हैं बहुत ही सोच समझ के उसी से रिलेटेड डिसीजन और चॉइस लें, क्योंकि देखिए lovers and two of cups दोनों ही कार्ड्स कहीं डिसीजन चॉइसेस को भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो हो सकता है कि कोई मेजर या फिर माइनर डिसीजन चॉइस भी इस वीक स्पेसिफिकली रिलेशनशिप से रिलेटेड आपको लेना पड़ रहा है, लेने की ज़रूरत है। और यहाँ पे गाइडेंस का कार्ड कहता है कि बहुत सोच समझ के आप ये डिसीजन, ये चॉइस लें। और देखिए जब भी लवर्स और टू ऑफ कप्स के कार्ड आते हैं हम यही कहते हैं मेक श्योर आप उसी चीज़ को चूज़ करें जिसके लिए आप बहुत पैशनेट हैं, जिसको आप सही मायने में लव करते हैं। कहीं आप दिल की ज़्यादा सुने, बहुत लॉजिकली चीज़ों को ना एनालाइज करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहीं मूवमेंट, चेंज, शिफ्ट को रिप्रेजेंट करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड या फिर अदरवाइज आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है पीछे किसी भी चीज़ में आप स्टक महसूस कर रहे थे, अटका हुआ महसूस कर रहे थे, तो इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में एक मूवमेंट हो रही है, शिफ्ट आ रहा है, चीज़ें कहीं किसी लेवल पे आगे बढ़ रही हैं। और कहीं देखिए जैसे कि मैंने अभी आपको बताया ये कार्ड चेंजेस को भी रिप्रेजेंट करता है, तो किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके के चेंजेस भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रह सकते हैं। क्योंकि ये Weekly रीडिंग है तो बहुत मेजर चेंजेस नहीं रहेंगे, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है, लेकिन किसी ना किसी लेवल पे चेंजेस तो ये वीक आप लोगों के प्रोफेशनल फ्रंट में लाता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए चेंज ऑफ प्लेस हो सकता है, कुछ के लिए चेंज ऑफ ऑफिस हो सकता है, कुछ के लिए चेंज ऑफ टीम हो सकती है, चेंज ऑफ प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए हो सकता है आप जॉब चेंज कर रहे हैं, या फिर देखिए ऐसा भी हो सकता है कि इन्हीं चेंजेस के बारे में आप सोच रहे हैं। फिर से मैं क्लियर कर दूं, कुछ के लिए हो सकता है कि इसी से रिलेटेड चेंजेस हो रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है चेंजेस लाने से रिलेटेड आप एक प्लानिंग कर रहे हैं, आपके मन में सोच रह रही है, या फिर इसी से रिलेटेड आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। ऑल इन ऑल ये वीक न्यूट्रल रहता हुआ दिख रहा है, कुछ भी बहुत ग्रेट नहीं हो रहा, कुछ भी बहुत ख़राब नहीं हो रहा। एक चीज़ ज़रूर अच्छी होती हुई दिख रही है, पीछे जो भी चीज़ें आपको बॉदर कर रही थी, परेशान कर रही थी, उनसे आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए अवेकनिंग का कार्ड है। अवेकनिंग के लिटरल मीनिंग को देखें तो किसी चीज़ को लेकर रियलाइजेशन इस वीक आपको होती हुई दिख रही है, किसी चीज़ को लेकर एक एहसास होता हुआ दिख रहा है, या फिर किसी चीज़ को आपने फॉर ग्रांटेड लिया हुआ था, आप बहुत कैजुअल हो रहे थे, आपने आंखें बंद करी हुई थी पर्सनल फ्रंट के किसी एरिया में, तो इस वीक आप उसी से रिलेटेड जागते हुए दिख रहे हैं, या फिर से कहूँगी रियलाइजेशन होती हुई दिख रही है। और कहीं इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड आप कुछ कॉम्प्रोमाइज़ेस, कुछ एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं या फिर आपको करने पड़ रहे हैं, और हो सकता है कि कुछ पाइसेस थोड़ा सा अपना परसेप्शन चीज़ों को देखने का बदलना चाह रहे हैं। हो सकता है आप एक ही तरीके से चीज़ों को डील कर रहे थे, एक ही तरीके से आप आगे बढ़ते जा रहे थे, और इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि थोड़ा सा अपना, अगेन मैं कहूँगी, परसेप्शन बदलना चाहिए, नज़रिया बदलना चाहिए, डिफरेंट एंगल से भी चीज़ों को समझने की कोशिश करनी चाहिए। तो देखिए पर्सनल फ्रंट फिर से मैं कहूँगी बहुत ग्रेट नहीं जा रहा है, लेकिन you know ख़राब भी नहीं जा रहा है, बट कुछ कॉम्प्रोमाइजेज, एडजस्टमेंट्स आपको करने पड़ सकते हैं। और ये लाइफ है, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि हमें एडजस्टमेंट्स और कॉम्प्रोमाइजेज ना करने पड़ें। लेकिन जब भी हम कॉम्प्रोमाइजेज कर रहे हों, एक चीज़ का ख्याल रखें कि हम इतना ज़्यादा ना कॉम्प्रोमाइज़ करें कि हम अपने सेल्फ को इग्नोर कर दें। हम हर चीज़ जब तक बैलेंस्ड वे में करते रहते हैं, मॉडरेट तरीके से करते रहते हैं, तब तक इश्यूज़ और मसले नहीं होते हैं। कोई भी चीज़ जितनी भी अच्छी हो, जब बैलेंस बिगड़ता है, हम टू मच करते हैं, एक्सट्रीम चले जाते हैं, परेशान हम तभी होते हैं। तो इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए नैरो पाथवे का कार्ड है और इस कार्ड में लिखा हुआ है ट्रेड थॉटफुली। तो देखिए बहुत क्लियर मैसेज है, जो भी करें आप थोड़ा सोच समझ के करें। जैसे होता है ना कभी-कभी बिना सोचे समझे बिंदास बेफिक्र होके हम एक्शन इनिशिएटिव्स ले लेते हैं, तो इस वीक ये एनर्जीज बिल्कुल भी एडवाइजेबल नहीं है। आपने जो भी करना है उसको अच्छे से समझना है, सोचना है, उसके बाद ही करना है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।